मैं शपथ लेता हूँ कि कि विद्यार्थी मेरा धर्म है। मानवता की सेवा करना मेरा परम लक्ष्य है। राष्ट्र की उन्नति में सदैव तत्पर रहूँगा। अपने कर्तव्य मार्ग पर आगे बढ़ते हुए एक स्वच्छ, सुंदर तथा भ्रष्टाचार मुक्त मैं भारत का निर्माण करूँगा। जय हिंद।
हम्म। चलो कोई बात नहीं। तो हम लोग मगध का उत्कर्ष, मगध के उत्कर्ष का अध्ययन कर रहे थे। देखो यहाँ पर हम लोग सिकंदर की भी चर्चा करेंगे। तो सिकंदर महान क्यों था? क्योंकि उसको जन्म लेते, जन्म होते ही कुछ बहुत सारी उसकी विशेषताएं जन्म के साथ आई थी, और उसके अलावा उसका शिष्य जो गुरु थे वो अरस्तु थे, जो कि यूनान के महान दार्शनिक, बहुत मतलब हर चीज़ के ज्ञाता थे, चाहे भूगोल हो, चाहे इतिहास हो, दर्शन हो, सब चीज़ों में, गणित, सारी चीज़ों के। तो ऐसे गुरु उनके थे। तो सिकंदर मरते समय क्या कह रहा है? लगातार कोशिश करने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता है। यानी कोई भी कार्य लगातार अगर आप कोशिश कर रहे हो किसी भी कार्य के लिए तो वो संभव है, असंभव कुछ भी नहीं है। यानी असंभव नाम की चीज़ सिकंदर की डिक्शनरी में नहीं हुआ करती थी। तभी तो वो जो है कम उम्र में ही जो है पूरे विश्व को जीतने का पूरा सपना संजोया था। उसने यूनान से लेकर के और पूरा मध्य एशिया वाला क्षेत्र था उसको रौंद दिया था, फिर भारत तक आ गया था, मिस्र को भी जीता था। तो इस तरीके से आज हम लोग थोड़ा सा उसकी भी चर्चा करेंगे। तो मगध के उत्कर्ष में हम लोगों ने अध्ययन क्या क्या कर लिया था? बृहद्रथ वंश और हर्यंक वंश, ठीक है। बृहद्रथ वंश में स्थापना इसकी किसने किया था? बृहद्रथ ने। किसने किया था? बृहद्रथ ने। और इसका पुत्र कौन था? अजातशत्रु। बृहद्रथ का पुत्र कौन था? जरासंध। अरे इतनी अच्छी कहानी बताई थी जरासंध के बारे में, तो उसको कैसे भूल सकते हो? जरासंध, जरा नामक राक्षसी के सेब देने से पैदा हुआ था जरासंध, इसीलिए उसका जरा नाम, जरा नाम रखा गया और संध पीछे इसलिए जोड़ा गया क्योंकि मतलब आधे आधे भाग जुड़े थे, ठीक है, जरासंध। और इसके बाद में हम लोगों ने हर्यंक वंश का अध्ययन किया था। हर्यंक वंश में जो है आ, कौन एक इसका स्थापना कौन किया था? 545 ईसा पूर्व में भट्टिए, सामंत भट्टिए ने, ठीक है। और उसके बाद वास्तविक संस्थापक कौन था? बिंबिसार। बिंबिसार ने वैवाहिक संबंध स्थापित करके कौशल को जीता था और किसको जीता था? वैशाली को जीता था, ठीक है। और अपना जो है एक आयुर्वेद चिकित्सक को भेजा था, क्या नाम था उसका? जीवक वैद्य को भेजा था ना, राजवैद्य को। कहाँ भेजा था? वैशाली नहीं भेजा था, अवंती भेजा था, अवंती भेजा था, दक्षिण भारत। देखो भारत के नक्शे पे जब तक समझोगे नहीं तब तक बातें याद नहीं होंगी।
देखो यहाँ पर तो मगध है, यहाँ पर क्या है? मगध। और इसने कौशल को जीता था, किस मतलब मिलाया था कैसे? वैवाहिक संबंध करके। और कौशल के अंडर में क्या था? काशी था। तो ये वाला हिस्सा जो है इसके पास आ गया था। और यहाँ पर था वत्स, ठीक है, वज्जी, सॉरी वज्जी संघ था। और वज्जी की राजधानी क्या थी? वैशाली, ठीक है। तो वैशाली भी मिला लिया था उसने शादी करके। और यहाँ पर दक्षिण भारत में था अवंती, दक्षिण भारत में नहीं, इधर मध्य प्रदेश में कौन सा था? अवंती। तो अवंती को क्या भेजता है अपना राजवैद्य जीवक नामक। और वहाँ का जो प्रसेनजित राजा था जो बीमार था उसको पीलिया रोग से निजात दिलाता है। तो ये भी इसके जो है वो जो है अधिकार में आ जाता है। तो इस तरीके से ये भारत का ये हिस्सा जो है जीत लेता है कौन? बिंबिसार, ठीक है। तो इस तरीके से धीरे धीरे मिलाता है। अच्छा एक चीज़ बताओ, महाजनपद काल में कौन सा सबसे दक्षिण भारत का जनपद था, महाजनपद था? एकमात्र महाजनपद दक्षिण भारत में था, क्या नाम था उसका? दक्षिण भारत में था ना, महाराष्ट्र का मैंने बताया था, महाराष्ट्र वाले हिस्से में। अस्मक, क्या नाम था? अस्मक। भूल जाते हो, नर्मदा और गोदावरी के बीच में, नर्मदा और गोदावरी के बीच में अस्मक था। ये एकमात्र दक्षिण भारत का महाजनपद था, ठीक है। बिंबिसार को मारता है कौन? उसका पुत्र, क्या नाम था? अजात शत्रु। अजात शत्रु ने बिंबिसार के पुत्र को मार करके फिर वहां पर जो है राज, राजगद्दी पर बैठता है। और जब उस अपने पिता की हत्या कर देता है तो पिता की हत्या करने के बाद में वैशाली से संबंध उसके खराब हो जाते हैं और कौशल से खराब हो जाते हैं, ठीक है। तो इन इनसे क्या करना पड़ता है उसको? युद्ध। लेकिन जो है कौशल से युद्ध हार जाता है। तो उसके बाद में फिर वाजिरा नामक बेटी की शादी जो है कौशल नरेश करते हैं और प्रसेनजित अपनी बेटी की शादी कर देते हैं। फिर इसको काशी दहेज में मिल जाता है। और वैशाली जो कि वहाँ से भी इसके लगभग सोलह वर्षों तक संघर्ष होते हैं। और इस दौरान इसने अपने एक जो है मंत्री को भेजा था, क्या नाम था? हाँ हाँ, गुप्तचर भेजा था, क्या नाम था उसका? वत्सकार। वत्सकार को वैशाली भेजता है गुप्तचर बना करके और वहाँ की सूचनाओं को इकट्ठा करता है। तब उसके आधार पे दो यंत्र बनाया जाता है, एक क्या? रथमुसल, रथमुसल और महाशिला कंटक। तो इसके इसकी सहायता से वैशाली को जीत लेता है। तो इस तरीके से जो है अजातशत्रु इस पे फिर से कब्जा कर लेता है। उसके बाद में उसका बेटा कौन आता है? उदयन, उदयभद्र या उदयन। उसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? पाटलिपुत्र को। पाटलिपुत्र की नगर की स्थापना किसने की? उदयन ने की, जो गंगा और सोन नदियों के बीच में है, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने अध्ययन कर लिया था। और जो इसका आखिरी शासक था हर्यंक वंश का, क्या नाम था उसका? नागदशक नागदशक को मार करके शिशुनाग ने किस वंश की स्थापना की? शिशुनाग वंश की स्थापना की। नाग वंश, वो नागदशक को मार करके किसने? शिशुनाग ने। ठीक है, तो अब हमारा जो है टॉपिक होगा शिशुनाग वंश और नंद वंश। इन दोनों टॉपिक को हम लोग आज यहाँ करने वाले हैं। तो कोशिश, लगातार कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है, इसलिए आप लोग हाँ लगातार क-, कोशिश करते रहिए। और आज हम लोग पढ़ेंगे मौर्य वंश का अलग से टॉपिक होगा। तो आज हमारा जो अध्ययन का टॉपिक है शिशुनाग वंश और नंद वंश। तो शिशुनाग वंश हम लोग देखेंगे यहाँ पर। शिशुनाग वंश, इसकी स्थापना कौन करता है? शिशुनाग। शिशुनाग करता है ना। किसको मारता है? नागदशक को। हर एक वंश के आखिरी शासक राजा किसको? नागदशक को मार करके शिशुनाग वंश की स्थापना करता है। अब इस शिशुनाग क्या करता है, इसकी दो तीन चीज़ें जो है महत्वपूर्ण बातें हैं। अवंती जो था, अवंती उस समय केवल जो है राजवैद्य की सेवा देने की वजह से मिला था, युद्ध से तो जीता नहीं था बिंबिसार ने, केवल संबंध अच्छे हुए थे। और अब इसको जिसने शिशुनाग ने क्या किया था, अवंती को युद्ध से जीत लिया था, युद्ध करके अवंती को भारत में मिला लिया था। देखो यहाँ से इस तरीके से मगध का जो है पूरी संरचना कहाँ तक हो जाती है। ये यहाँ पर है अवंती, यहाँ पर क्या है अवंती, और यहाँ पर है मगध, यहाँ कौशल है, यहाँ जो है वज्जी है, और यहाँ पर वत्स है। यहाँ पर क्या है वत्स। वत्स की राजधानी क्या थी? पेज पलटो, वत्स की राजधानी नहीं पता है, कौशाम्बी। इसको बार बार रिवाइज कर लिया करो। और वज्जी की राजधानी क्या थी? वैशाली। तो वज्जी और कौशल ये तो मगध का हिस्सा था, ठीक है। किसने जीता था? अजातशत्रु ने। भाई बिंबिसार ने तो शादी किया था, बाद में फिर अजातशत्रु ने युद्ध करके वैशाली जीत लिया था और वजीरा से शादी करके काशी मिला लिया था, ये वाला काशी हिस्सा था। तो ये तो इसके हिस्से में था। और अवंती जो है ये अभी तक जो है लड़ाई करके नहीं जीता गया था, बल्कि जीवक की सहायता करने से ये मगध के जो है संरक्षण में आ गया था। तो शिशुनाग ने क्या किया था कि अवंती को भी जो है जीत लिया था। और अवंती के अंडर, अवंती उस समय चार शक्तिशाली जो है साम्राज्यों में से एक थी। हमने चार शक्तिशाली साम्राज्य बताए थे सोलह जनपदों में, अवंती जिसमें से एक था, कौशल था और मगध था और एक वत्स था। वत्स नहीं था, वज्जी था, ठीक। तो हाँ, तो ये वत्स को जो है अवंती जो है वत्स को जीत लिया होता है इसके पहले। तो वत्स किसके अंडर में था? अवंती के। मैंने कहा था बड़ी मछली छोटी मछली को निगलती है, तो अवंती जो है शक्तिशाली जो है महाजनपद था, तो इसने पहले ही किसको जीत लिया था? वत्स को, ठीक है। तो वत्स तो इसके अंडर में था और शिशुनाग ने अवंती को जीत लिया, तो वत्स अपने आप किसके अंडर में आ गया? मगध के अंडर में, शिशुनाग के अंडर में, ठीक है। और इसने अब चूंकि वज्जी किसकी राजधानी, वज्जी की राजधानी क्या थी?
वैशाली, ठीक है। तो ये एक काम करता है शिशुनाग, अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित करता है? वैशाली। तो शिशुनाग ने दो काम किए, राजधानी इसने वैशाली बनाई। क्या बनाई? वैशाली बनाई। और इसके अलावा इसने अवंती को जीता, अवंती को जीता। और वत्स चूंकि अवंती का भाग था तो वत्स भी इसके हिस्से में आ गया। तो अब इसका मगध का विस्तार कहाँ तक हो गया? पश्चिम में अ-, अवंती तक पूरा मगध का विस्तार हो गया, और उत्तर में कोसल तक है ही है। उत्तर में कहाँ तक है? कोसल तक है। अब धीरे धीरे देखना ये कितनी अपनी विस्तार करता चला जाएगा, लीलता चला जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में शिशुनाग का पुत्र जो है कालाशोक, शिशुनाग का पुत्र कालाशोक। कालाशोक के बारे में एक, अ, कौन सी महत्वपूर्ण घटना हुई थी महात्मा बुद्ध वाला, बताओ। इसके समय में द्वितीय बौद्ध संगीत नहीं हुई थी? कालाशोक के समय में ही तो हुई थी द्वितीय बौद्ध संगीत। कहाँ पर हुई थी? वैशाली में। तो कालाशोक किसका बेटा था? शिशुनाग का। शिशुनाग का पुत्र था कालाशोक। कालाशोक का दूसरा नाम था काकवर्ण। क्या नाम था? काकवर्ण। और काक का मतलब क्या होता है? काक का मतलब कौवा। काक का मतलब कौवा होता है। और कौवा कैसा होता है? काला। तो ये कौवे जैसा काला था कालाशोक, इसीलिए इसका कालाशोक भी नाम था। और कौवे जैसा, इसीलिए काकवर्ण इसका उ-, इसकी उपा जो है उपनाम भी था। काकवर्ण मतलब रंग, वर्ण मतलब रंग। तो काले रंग के था, ये काला रंग का था, इसीलिए इस, इसकी उपाधि क्या थी? काकवर्ण, ठीक है। तो काकवर्ण इसीलिए कहा गया, काक मतलब कौवा। तो कालाशोक ने जो है, अ, यहाँ पर कुछ काम किए हैं, जैसे कि इसने अपनी राजधानी जो है पाटलिपुत्र में स्थापित की। राजधानी कहाँ स्थापित की? पाटलिपुत्र। इसके पहले राजधानी, अ, शिशुनाग ने कहाँ बनाई थी? वैशाली। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? हर्यंक वंश का, हर्यंक वंश का शासक था उदयन, उदयन या उदयभद्र, भूलते जाते हो। उदयन या उदयभद्र ने क्या स्थापित किया था? पाटलिपुत्र, गंगा और सोन के बीच में। अब इसके बाद में कालाशोक अपनी राजधानी कहाँ ले जाता है? वैशाली नहीं, पाटलिपुत्र। वैशाली कौन ले गया था? शिशुनाग। देखो सबसे पहले गिरिव्रज राजधानी थी। बृहद्रथ की राजधानी कहाँ थी? गिरिव्रज। फिर बिंबिसार गिरिव्रज को ही गिरि राजगृह कहता है। क्या कहता है? राजगृह। वहाँ का कुछ क्षेत्र रहा होगा जहाँ पर उसके बेटे वेटे रहते रहे होंगे, राजा के बेटे, राजकुमार वगैरह, तो इसलिए वो क्षेत्र क्या कहलाया? राजगृह। राज मतलब राज, राजा के बेटे, राजा के राजा जैसे लोग रह रहे हों, और गृह मतलब घर, तो इस तरीके से राजगृह कहलाया वो, और उसी को आज राजगीर कहते हैं। उसी को आज क्या कहते हैं? राजगीर कहते हैं। और उसके बाद में जो है वैशाली किसकी राजधानी थी? वज्जी।
और वज्जी पर अधिकार हो गया था मगध का, तो शिशुनाग वैशाली राजधानी ले जाता है। ये क्रम रहता है। इसके बाद में चूंकि उसके पहले ही उदयन थोड़े समय के लिए पटना की स्थापना करता है तो राजधानी वहाँ रहती है, लेकिन कालाशोक पाटलिपुत्र जब राजधानी स्थानांतरित कर देता है तो अब आगे के इतिहास में आप देखोगे जितने भी मगध के शासक होंगे वो सब कहाँ से शासन करेंगे? पाटलिपुत्र थे। काफ़ी लंबे समय तक पाटलिपुत्र जो है भारत की राजधानी रही है, क्योंकि मगध का बहुत बड़ा क्षेत्र रहा है तो मतलब भारत का आधा से उत्तर, पूरा उत्तर भारत और जो है अफगानिस्तान तक का हिस्सा पूरा जो है चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन था। तो इस तरीके से पाटलिपुत्र काफ़ी लंबे समय तक जो है भारत की राजधानी रही है। ठीक है, तो इस तरीके से भारत की राजधानी देखो कहाँ से कहाँ तक स्थानांतरित होती जाती है। हालांकि पूरा भारत नहीं था, लेकिन एक समय तक आते आते इसने जो है काफ़ी हिस्सा जो है अशोक ने दक्षिण तक भी श्रीलंका तक इसके जो है पूरे साक्ष्य मिले हैं, तो श्रीलंका तक इसका शासन रहा है। तो कहने का मतलब पाटलिपुत्र एक समय में भारत की राजधानी हुआ करती है। अब ये मतलब इस तरीके से जानते जाओ कि भारत की राजधानी कहाँ कहाँ रही है, इसलिए बता रहा हूँ। तो कालाशोक जब राजधानी पाटलिपुत्र लेके आता है तो यहाँ पर जो है इसके बाद ये पाटलिपुत्र ही बनी रहती है, अब राजधानी नहीं बदलेगी मगध की। ठीक, तो इसके समय एक, एक, एक कार्य ये होता है और एक दूसरा क्या कार्य होता है, दूसरी बौद्ध संगीत होती है। दूसरी बौद्ध संगीत होती है, कब होती है? पहले की सौ वर्ष बाद। और पहली कब हुई थी? महात्मा बुद्ध जी के मृत्यु पे चार सौ तिरासी में। तो दूसरी सौ वर्ष बाद होती है, कब होती है? अरे पलट लिया करो भाई थोड़ी सी। तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, तीन सौ तिरासी बीसी में दूसरी बौद्ध संगीत होती है। कौन राजा रहता है? कालाशोक। कहाँ कराता है? वैशाली में। ठीक है, वैशाली अभी तत्कालिक राजधानी थी इसकी, इसलिए वैशाली में इसने क्या कराया? दूसरी, दूसरी बौद्ध संगीत का आयोजन किया। ठीक है, अब बौद्ध संगीत क्या है ये मत पूछने लगना है, सब बता दिया है मैंने, बीच बीच में रिवाइज करते चलना। तो कालाशोक इस तरीके से, अब चूंकि काला था, इसकी एक पत्नी थी, उसने जो है उसके दस बच्चे थे। इसके कितने बेटे थे? दस पुत्र थे। उस समय आम बात थी, दस बारह बेटे, दो दो संख्या में जो है बच्चे होते थे। हमारी खुद जो है एक दादी थी, मतलब हमारी जो है बाबा थे उनके बड़े भाई, मंझले भाई, हमारे बाबा छोटे थे, तो उनकी बीस, बीस बेटे थे। ठीक है, और बीसों में एक भी पुत्री नहीं, सबके सब पुत्र पैदा हुए थे। और पंद्रह मर गए थे, पांच जिंदा थे, पांच आज भी जिंदा हैं, मतलब हमारे ताऊ जी, चाचा वाचा। तो पहले ये आम बात होती थी, पहले आम बात होती थी इस तरीके से। तो ये दस बच्चे इसके थे, किसके? का, काला अशोक के। अब ये यहाँ पर एक कहानी यहाँ पर एक प्रचलित है, कुछ पुराणों में कहानी मिलती है कि काला अशोक चूँकि काला था और इस, इसके यहाँ एक जो है नाई हुआ करता था, नापित। नाई को क्या कहा गया है? नापित कहा जाता है ना। नापित शब्द जो है नाई के लिए इस्तेमाल होता है, नापित शब्द। तो नाई राजघराने का नाई होता था। तो नाई का एक बेटा था जिसका नाम था अग्रसेन। क्या नाम था? अग्रसेन। ठीक है, तो जो कालाशोक की रानी थी उसके साथ इसके जो है प्रेम संबंध थे अग्रसेन के साथ, अग्रसेन के साथ में प्रेम संबंध थे। तो अग्रसेन ने जो है काला इसकी रानी के साथ मिल करके कालाशोक की क्या कर देता है, हत्या। कालाशोक की हत्या कर देता है। इसके दस पुत्र थे। इसके बाद में बारी बारी से लगभग बीस बाईस वर्ष तक दस पुत्र लगातार जो है शासन करते हैं शिशुनाग वंश पे, ठीक है। लेकिन हस्तक्षेप किसका रहता है, अग्रसेन का। और वो धीरे धीरे जब भी मौका मिलता है तो एक एक बेटे को निपटाता जाता है, एक एक बेटे को निपटाता जाता है, ठीक है। जब सारे बेटे निपट जाते हैं, रानी बचती है, तो कहता है जब तुम अपने बेटों के नहीं हुई, तुम अपने जो है पति के नहीं हुए, तो हमारे क्या होगे फिर, वो उसको भी मार देता है। तो सबको मार करके और अग्रसेन लास्ट में क्या करता है, कालाशोक तो पहले ही मर चुका था, फिर शिशुनाग वंश का पूरा खात्मा कर देता है और एक नए वंश का जो है स्थापना करता है जिसका नाम है नंद वंश। तो नंद वंश तो कौन स्थापित करता है नंद वंश? अग्रसेन। अब इस अग्रसेन नंद वंश की स्थापना करता है। इसी को पुराणों में क्या कहा गया है, महापद्म नंद। क्या कहा गया है? महापद्म नंद। तो यहाँ तक तो हम लोगों ने शिशुनाग वंश के बारे में देखा, कौन कौन से शासक थे, शिशुनाग था, कालाशोक था और इसके दस पुत्र। एक पुत्र का नाम मिलता है नंदीवर्धन, नंदीवर्धन। तो नंदीवर्धन तक तो नाम मिलता है और बाकी के नौ भाइयों ने मिलकर के बारी बारी से शासन किया है। और ये जो नापित था, नाई था, उसने कालाशोक की हत्या कर दी महारानी के साथ षड्यंत्र करके। राज पहले राजघरानों में ऐसे षड्यंत्र हुआ करते थे, तो षड्यंत्र करके इसने मार दिया और पुत्रों को भी धीरे धीरे करके निपटाता गया और लास्ट में रानी को भी मार करके यहाँ पर क्या कर लेता है, सत्ता पे अपना काबिज कर लेता है। और कौन से वंश की स्थापना करता है, नंद वंश की, ठीक है। तो हमारा टॉपिक है नंद वंश। नंद वंश, अब चूंकि जो महा ये उग्रसेन था, इसका नाम क्या मिलता है, महापद्म नंद। क्या मिलता है, महापद्म नंद, ठीक है। कुछ साहित्य में इसके कुछ नाम मिलते हैं, जैसे अग्रसेन। अग्रसेन, इसके पास सेना ज़्यादा थी इसलिए अग्रसेन कहलाया। बहुत ज़्यादा गुस्से वाला था इसलिए ये उग्रसेन कहलाया। बहुत ज़्यादा गुस्सैल था तो इसको उग्रसेन भी कहा गया है, ठीक है। और इसके अलावा ये था क्षत्रियों का नाश करने वाला, क्षत्रियों का नाश करने वाला था तो इसको कहा गया है सर्वक्षत्रांतक। क्या कहा गया है, सर्वक्षत्रांतक। अच्छा बताओ, इसके पह, इसके अलावा जो है इसके पहले क्षत्रियों का नाश करने वाला कौन एक ब्राह्मण था? परशुराम। परशुराम ने क्षत्रियों का नाश करने का पूरा जो उन्होंने कहा था पृथ्वी से पूरी क्षत्रियों को नाश कर देंगे, तो उनको भी सर्वक्षत्रांतक कहा गया है। और दूसरा सर्वक्षत्रांतक किसको कहा गया है? महापद्मनंद को। महापद्मनंद को क्या कहा गया है? सर्वक्षत्रांतक, यानी पूरी पृथ्वी को क्षत्रियों से क्या कर देंगे, समूल नष्ट कर देंगे, क्षत्रियों से पूरी पृथ्वी को जो है जो उससे छुटकारा दिला देंगे। कारण क्या था? ये जो है नापित था, नाई था, और इसके अंदर ये भावना थी कि अभी तक क्षत्रिय लोग शासन करते आए हैं तो उनको उनका पूरा सफाया कर देंगे संसार से, और इसीलिए इसको दूसरा नाम क्या मिलता है? सर्वक्षत्रांतक। और इतिहास का पहला एकराट, इतिहास का पहला एकराट था ये। अभी तक जो है हम लोगों ने देखा है कि एकराट कोई नहीं था। वैद जो उत्तर वैदिक काल आता है उसमें हम देखते हैं कि जो है एक उत्तर वाले, जो उत्तर की तरफ राज, राजा था उसको विराट कहा जाता था, उसको क्या कहा जाता था? विराट। दक्षिण की तरफ राजा था उसको भोज, ठीक है, और पूरब की तरफ सम्राट, और पश्चिम वाला स्वराट, यही तो था। और जो बीच वाला था वो राजा कहलाता था, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में मिलता है विराट उत्तर वाला, भोज दक्षिण वाला है, हाँ, और पूरब वाला सम्राट, पश्चिम वाला स्वराट। और जो सभी पे शासन करे वो क्या हो गया? एकराट। हाँ, तो उत्तर वैदिक काल में ये ये जो है देखने को मिलती है बात, लेकिन एकराट कौन बनता है? महापद्मनंद। तो यहाँ पर एक फैक्ट बनेगा कि भारत का पहला एकराट कौन है? महापद्मनंद। तो प्रश्न आएगा, भारत का पहला एकराट उपाधि धारण करने वाला व्यक्ति कौन था? महापद्मनंद, ठीक है। महापद्मनंद, क्योंकि अब जो है इसने पूरा जीत लिया था, कलिंग को भी जीत लिया था। कलिंग देखो, ये इसको लिख लिया, देखो एक भारत का मानचित्र है, स्वराट, स्वराट पश्चिम में स्वराट था, ठीक है। भारत का मानचित्र जो है देखो इस तरीके से। अब नंद, नंद वंश ने कहाँ तक जीता था? देखो यहाँ तो मगध था, यहाँ मगध था, दिख रहा है कि नहीं? इधर से देखो, यहाँ तो मगध था, और यहाँ उड़ीसा को उस समय कलिंग कहा जाता था। उड़ीसा जो आज का है, जो यहाँ ये वाला हिस्सा है उड़ीसा है ना, तो इसको उस समय क्या कहते थे? कलिंग। उस समय क्या था ये? कलिंग। कलिंग किसको कहा गया है? उड़ीसा को। और यहाँ पर एक नदी है, पंच नदी। कौन कौन सी नदियाँ हैं? झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। तो ब्यास नदी जो है सतलज की सहायक नदी थी, इस तरीके से सतलज जाती है, ठीक है। यहाँ ब्यास है, तो इसका अवंती तक तो यहाँ पर दक्षिण में, यहाँ पर जो है पूर्व पश्चिम में अवंती तक तो शासन था ही, और यहाँ ब्यास तक पूरा शासन हो गया था, ब्यास तक शासन हो गया था, कुरु वगैरह को जीत लिया था। तो इस तरीके से देखो इसका जो, इसका जो साम्राज्य बना महापद्मनंद का, उत्तर में इसने कौशल जीता, कौशल तो था ही पहले से इसके अंडर में और ब-, इस मगध के अंडर में, और दक्षिण में कौन सा सा-, यहाँ पर था ये, दक्षिण में ये कौन सा स्थान है? अवंती, ठीक है। और इधर पश्चिम साइड में कौन सा स्थान है? व्यास के साइड में कुरुक्षेत्र वाला, ठीक है। तक्षशिला यहाँ है तक्षशिला, और ये पूरा कुरुक्षेत्र वाला हिस्सा था। ब्यास, ब्यास नदी तक जो है यहाँ तक ये पहुँच गया था, ब्यास नदी तक इसने साम्राज्य विस्तार कर लिया था, और पूरब में कलिंग तक, पूरब में कलिंग तक। तो इसने जो है, जो कहा जाता था कि उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम सब पर जो राज करेगा वो क्या कहलाएगा? एक राष्ट्र। तो पहला भारत का एक राष्ट्र कौन है? महापद्मनंद। तो महा, महापद्मनंद भारत का पहला क्या है? एक राष्ट्र, ठीक है। तो इसने एक राष्ट्र की उपाधि भी धारण की, ठीक है। और इसके अलावा एक आपने नाम सुना होगा पाणिनि का। किसका नाम है? पाणिनि का नाम सुना है? पाणिनि का नाम ही सुना है। पाणिनि जो है एक व्याकरणाचार्य था, व्याकरण का बहुत बड़ा, हाँ संस्कृत और व्याकरण का बहुत बड़ा विद्वान था पाणिनि। तो महापद्मनंद का मित्र था, महापद्मनंद का मित्र था। और एक किताब लिखी थी अष्टाध्यायी, अष्टा, अरे संस्कृत में पढ़ते हो गया, अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी किसने लिखी थी? पाणिनि ने। तो पाणिनि किसका मित्र था? महापद्मनंद का। और महापद्मनंद बहुत ज़्यादा क्या था, जो है उग्र व्यक्ति था, बहुत ज़्यादा लड़ाकू व्यक्ति था, गुस्सैल था, इसीलिए उसका क्या कहा गया? उग्रसेन। और इसके पास सेना बहुत थी, इसीलिए इसको क्या कहा गया? अग्रसेन। और इस, इसने क्षत्रियों का नाश किया था, इस, इसलिए सर्वक्षत्रांतक, सर्वक्षत्रांतक उपाधि। और इसके पहले क्षत्रियों का नाश करने वाला शासक कौन था? परशुराम, ठीक है। तो ये दूसरा सर्वक्षत्रांतक राजा हुआ है जिसने क्षत्रियों को नाश करने का बीड़ा उठाया था, और काफ़ी इसीलिए तभी तो पूरे भारत को रौंदा है इस तरीके से। तो यहाँ तक इसने अपनी सीमा विस्तृत कर ली थी। यानी जितने छोटे-छोटे महा-, जितने महाजनपद थे, लगभग ज़्यादातर महाजनपद इसने जीत लिए थे, और भारत में इसने पूरा यहाँ तक विस्तार कर लिया था। तो महापद्मनंद इस तरीके से बहुत ज़्यादा शक्तिशाली शासक था। और इसके कितने पुत्र थे? आठ पुत्र थे। इसके आठ पुत्र थे, ठीक है। आठ पुत्रों ने बारी-बारी से शासन किया। किसके? महापद्मनंद के आठ पुत्रों ने बारी-बारी से कहाँ शासन किया? मगध पर। और इसका जो आठवां पुत्र था उसका नाम था धनानंद। क्या नाम था? धनानंद। इसका तो नाम सभी जानते होंगे, धनानंद, जिसको आनंद किसमें मिले? धन में। धन में आनंद मिले उसको क्या कहते हैं? धनानंद। तो ये बहुत ज़्यादा पैसे वाला था, धन बहुत थी इसके पास में। ये अब धन कैसे रहेगी भाई? इसके बाप ने तो पूरा जीत लिया है ना सब जगह, जो जो जीता गया वहाँ का खजाना सब कहाँ आता गया? मगध। तो मगध बहुत शक्तिशाली संपन्न हो गया था, ठीक है। और इसके पास हाथी घोड़े सब इसके सैनिक सेना हुआ करते थे, पैदल, बहुत विशाल सेना थी, दुनिया की शायद सबसे बड़ी विशाल सेना इस यहीं पे थी मगध के पास में उस समय। तो धनानंद बहुत ज़्यादा ऐश्वर्यशाली, बहुत ज़्यादा संपत्ति वाला था, इसीलिए इसका नाम रखा गया धनानंद, ठीक है। तो ये धनानंद था। और इसके अलावा इस ये करारोपण भी बहुत करता था, अपने राज्य में जनता को कर, भारी कर लगा करके परेशान करता था। तो ये करारोपण भी बहुत ज़्यादा करता था, कर बढ़ा दिया था इसने। तो इसकी वजह से वहाँ की जनता परेशान हुई थी, वहाँ की जनता परेशान थी। तो इसीलिए जो है, और ये चूँकि अपने जब ज़्यादा संपत्ति किसी के पास आ जाती है तो आदमी क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा जो है पागल टाइप का हो जाता है ना, ज़्यादा संपत्ति हो जाती है। तो फिर ये धनानंद जो है अपने, हाँ, उसमें घमंड में मस्त था, तो ये किसी विद्वान का भी जो है वो नहीं करता था, मतलब सम्मान नहीं करता था। तो इसके दरबार में जब चाणक्य जाता है तो चाणक्य को अपना अपमानित करके जो है उसे भगा देता है। इसलिए चाणक्य जो है गुस्से में आकर के और शपथ ले लेते हैं कि मैं जो है पूरे समूल जो है नंद वंश का नाश करूंगा। तो नंद वंश का नाश कौन करता है? चाणक्य। किसकी सहायता से? चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से। चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से घनानंद को चाणक्य मारता है। लेकिन घनानंद जो है जब शासक था तो इसका पूरा साम्राज्य यहाँ तक विस्तृत था, इसने ज़्यादा कुछ विस्तार नहीं किया, सब विस्तृत ही था, बस खाली ये मस्ती करता था अपनी संपत्ति से, बहुत संपत्ति थी, बस ऐसो आराम की ज़िंदगी जी रहा था। तो इसके, और लेकिन सेना भी बहुत थी, ऐसा नहीं था कि कोई इसको कुचल सकता था, सेना बहुत विशाल थी इसके पास में। तो इसने क्या किया, मतलब किया क्या, इसके समय में एक महान जो है विजेता आता है, क्या नाम था उसका? सिकंदर। हाँ, ग्रीक इन्वेजर, ग्रीक इन्वेजर भारत में प्रवेश करता है। उस समय जो है यहाँ कहीं पर जो है ग्रीक है, यहाँ का क्या है, ग्रीक, यूनान, ठीक है। ओलंपिया इसकी माँ का नाम है जो कि जादूगरनी थी। सिकंदर की माँ का नाम क्या था? ओलंपिया। और पिता जो है फिलिप द्वितीय, पिता फिलिप द्वितीय जो कि महान विजेता वो भी थे। तो उनका पुत्र था अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर का सपना क्या था? पूरे विश्व को जीतने का। अलेक्जेंडर का सपना पूरे विश्व को विजय करने का था। और यहाँ पर एक जो है जनपद था, महाजनपद था, जिसका नाम क्या था? तक्षशिला। तक्षशिला किसकी राजधानी थी? गांधार की। गांधार की राजधानी तक्षशिला था। तो तक्षशिला का एक राजा था आम्भी। तक्षशिला का एक राजा कौन था? आम्भी। और यहाँ पर जो है चेनाब एक नदी थी, चेनाब इस तरीके से, और यहाँ पर रावी नदी, ठीक है। चेनाब और रावी के बीच में एक राज था जिसका नाम था पुरु। कौन सा राज? पुरु राज्य। पुरु राज्य का राजा था पोरस। पुरु राज्य का राजा था पोरस, ठीक है। ये भी इतिहास में बहुत महान राजा माना गया है पोरस।
पोरस जो है बहुत महान राजा था। आम्भी इससे जलता था। आम्भी चूँकि जो है यहाँ इसको जो है हरा नहीं पाया कभी पोरस, और बहुत शक्तिशाली और जो है उस तरीके से शासक था पोरस, तो इसलिए आम्भी ने एक चाल चली, सिकंदर को इसको हराने के लिए बुलाया, सिकंदर को इसको हराने के लिए बुलाया। तो 327 ईसा पूर्व में सिकंदर भारत में प्रवेश करता है। कब? 327 ईसा पूर्व में। यहाँ से इतिहास के एक्चुअल समय का पता चलता है, क्योंकि यूनान इतिहासकारों ने लिखना शुरू किया है यहाँ से। तो 327 भारत में कब आता है सिकंदर? 327 ईसा पूर्व में। किसके बुलाने पर? आम्भी के। आम्भी कहाँ का राजा था? तक्षशिला का। आम्भी तक्षशिला का राजा था। और ये किस, जो है किसके लिए युद्ध करने आता है? पोरस से युद्ध करने आता है। पोरस कहाँ का राजा था? पुरु क्षेत्र, पुरु राज्य का, पुरु राज्य का। और पुरु कहाँ थी? झेलम और रावी के बीच, झेलम और रावी के बीच जो है क्षेत्र पुरु था। तो ये झेलम पे पहुंचता है और उस समय झेलम में बहुत ज़्यादा पानी था, बाढ़ हुआ जो है, बाढ़ का समय था, पानी ज़्यादा था, बरसात का समय था। तो झेलम को ये पार नहीं कर पा रहा था, तो इसने जो है बहुत रणनीति खेली झेलम को पार करने के लिए, क्योंकि झेलम के इधर आकर के ही तो इसको युद्ध करना था पुरु से। तो किसी तरीके से विशाल सेना को नदी के उस तरफ छोड़ करके फिर ये चतुराई से जो है पुरु के पास पहुंचता है अपनी छोटी सेना टुकड़ी लेकर के, और पुरु जो है उस चक्कर में रहता है कि जो है अभी तो विशाल सेना सामने खड़ी है नदी के उस पार। तो इस तरीके से दोनों में युद्ध होता है, पुरु में और सिकंदर में। और ये युद्ध कब होता है? 326 बीसी में, 326 ईसा पूर्व में एक युद्ध होता है जिसको कहा जाता है झेलम का युद्ध। किसका? झेलम का युद्ध, या फिर इसको हाइडेस, हाइडेस्पीज युद्ध भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइडेस्पीज युद्ध। झेलम को हाइडेस्पीज कहा गया होगा यूनान की भाषा में, इसलिए हाइडेस्पीज युद्ध भी कहा जाता है। और हमारे वैदिक साहित्य में झेलम को क्या कहा गया है? झेलम का वैदिक नाम क्या है? वितस्ता। पता नहीं है, हैं? वितस्ता। तो इसको वितस्ता का युद्ध भी कहा जाता है। तो एक ही युद्ध तीन नाम से जाने जाते हैं, झेलम का युद्ध, हाइडेस्पीज युद्ध और वितस्ता युद्ध। कब होता है? 326 ईसा पूर्व में। 326 ईसा पूर्व में किसके बीच होता है? पोरस और सिकंदर के बीच। अरे नाटक भी आता था शायद, हमको लगता है पोरस पे। हाँ, पोरस का नाटक भी आता था। तो सिकंदर, उसमें जो है सिकंदर की जीत होती है, लेकिन होता क्या है कि सिकंदर बहुत ज़्यादा मतलब वैसा वीर सेनानी था और हमेशा ऊर्जा से भरा रहता था, और उसकी सेना भी काफ़ी जो है मजबूत थी, सैन्य संगठन अच्छा था उसका। तो वो क्या करता है कि जो है भारत में जब प्रवेश करता है तो इससे बहुत ये बहादुरी से लड़ता है पोरस, लेकिन पोरस अंततः हार जाता है। पोरस के पास हाथी सेना थी और पहली बार हाथी देखता है सिकंदर भारत में आकर हाथी देखता है तो एकदम चकरा जाता है कि ये विशालकाय जानवर कौन से हैं। ठीक है, पहले कभी नहीं देखा था हाथी, वो तो घोड़े का जो है वो था, घोड़े से चलता था, घोड़े का बहुत बड़ा जो है शौकीन, उसने एक, बचपन में ही बारह साल की उम्र में घोड़े पर जो विजय प्राप्त की थी एक खतरनाक घोड़े पर, और वही उसका साथी बन गया था, लास्ट तक वही रहा है। तो इस तरीके से, लेकिन हाथी देख करके ये जो है बहुत ज़्यादा परेशान हुआ था, लेकिन फिर भी इसने देखा था कि हाथी जो है उसकी आंख पर अगर निशाना लगाया जाए तो फिर हाथी अप, जो है अपने ही कुनबे के या अपने ही जो है सैनिक छावनी के लोगों को कुचलना शुरू करती है। तो फिर उनके निशानचियों ने हाथी की आंख पर निशाना लगाना शुरू किया और हाथी सब जो है पूरी वही जो है पोरस की सेना को ही रौंदना शुरू कर दिया। तभी पोरस हार जाता है इस युद्ध में, लेकिन बहुत वीर था। बाद में जब उसको लाया गया राजा के सामने, सिकंदर के सामने, तो पोरस से पूछा जाए तुम्हारे साथ क्या किया जाए, तो पोरस कहता है कि वही जो एक राजा के साथ दूसरा राजा सलूक करता है। बहुत प्रसन्न होता है कि यार मतलब कोई और राजा होता गिड़गिड़ा करके कहता प्राण बख्श दो, हमारे पूरा राज हमारा ले लो, ऐसे ही होता है ना कमज़ोर राजा। लेकिन उसने कहा कि जो एक मतलब एक राजा के साथ दूसरा राजा मतलब हारे हुए राजा के साथ जो जीता हुआ राजा सम्मानित मौत के घाट उतार दो, हम खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरीके से वो घबराया नहीं और ऐसा जवाब दिया। तो सिकंदर बहुत खुश होता है, क्योंकि आम्भी के बुलाने से आया था, लेकिन उसको क्या पता था कि इतना महान जो है भारत में महान महान राजा भी हैं यहाँ पर। सिकंदर भारत का पहला गद्दार, वो सिकंदर कह रहा हूँ, आम्भी, आम्भी भारत का पहला गद्दार राजा है जिसने इस तरीके से विदेशी आक्रांता को भारत बुलाया था। अब इसके बाद देखना यहीं से परिपाटी शुरू होगी। बहुत सारे राजा अपने लाभ के लिए विदेशी आक्रांताओं के भारत बुलाते हैं और इसीलिए भारत हमेशा लुटता रहा है। तो शुरुआत कहाँ से होती है? आम्भी से। तो आम्भी भारत का पहला जो है गद्दार राजा था जिसने अपने ही देश के लोगों को लूटने के लिए सिकंदर को बुला लिया था। तो सिकंदर इस तरीके से खैर महान था। और सिकंदर देखो, सिकंदर के बारे में कहावत है, सिकंदर कभी मरना नहीं चाहता था, सिकंदर कभी मरना नहीं चाहता था। तो जब भारत प्रवेश किया, वो यहाँ भारत के बारे में जानता था कि भारत के लोग जो है, भारत में योग विद्या है और यहाँ के लोग जो है लंबी लंबी आयु जीते हैं। तो वो ढूंढ रहा था कि कोई ऐसा योगी मिल जाए जो हमको लंबी जीवन का जो है कोई आ, वो बता दे, नुस्खा नुस्खा बता दे, उपाय बता दे। तो ऐसे ही ढूंढते ढूंढते कुछ उसके सैनिक एक ऐसे योगी को प्राप्त कर लेते हैं। तो योगी के पास जाते हैं, तो उससे कहते हैं चलो हमारे राजा बुला रहे हैं। कहता है भैया काम ज़रूरत तुमको है, राजा को यहाँ लेकर चल रहे हो कि सर गर्दन से अलग करें? कहता बिल्कुल बेशक ले जाओ, ज़रूरत हो तो सर ही ले जाओ। अरे अजीब आदमी है। और फिर इनके सैन इनके सैनिक ऐसे थे कि तुरंत मारते थे, मारपीट में ज़्यादा विश्वास करते थे। तो उनको लगा कुछ नहीं, ये अम, जो है अमर होगा, तभी कह रहा है मेरा सर ले जाओ। कहते हैं इसको मारते नहीं, राजा के पास ले चलते हैं। तो उसने मना किया, नहीं बिल्कुल यहाँ राजा को लेके आओ। तो फिर वो लोग चले जाते हैं, राजा को बुला कर लाते हैं उस योगी के पास में। तो योगी से पूछते हैं भाई अमर होने का कोई आपके पास नुस्खा बताओ। कहते ठीक है, है मेरे पास। तो चले जाते हैं, बताते हैं कि इस तरफ जाओ जंगल से होकर के और जो है एक गुफा पड़ेगी, वहाँ पर एक तालाब होगा, उस तालाब का पानी आप जो है झील का पानी पी लोगे तो अमर हो जाओगे। तो वहाँ पर वो जाता है और जैसे ही पानी पीने चुल्लू में उठाता है पीने के लिए, एक कौवे की आवाज़ आती है वहाँ से, कहता है अरे ये गलती मत करना, मैं तो इस पानी को पी करके अमर हो गया हूँ। कौवा कहता है मैं इस पानी को पी करके अमर हो गया हूँ, जाने कितने वर्षों से जीवित हूँ और न मर रहा हूँ और न ही अब कुछ कर पा रहा हूँ। तब उसकी बात दिमाग घूमती है कि अगर हमारा भी यही हो जाएगा, मर ही नहीं पाएंगे, ना कोई मार पाएगा, ना हम आत्महत्या कर पाएंगे। तो फिर वो वहाँ से लौट जाता है कि जो है अमर होना नहीं है। तो उसको उसकी बात खुल मतलब बुद्धि में समझ में आ जाती है कि अमर होना, अमरता जो है कोई बड़ी मतलब बहादुरी चीज़ नहीं है, तो मरना भी बहुत ज़रूरी है इंसान को। तो इस तरीके से जो है वो लौट लौटते हुए जब जा रहा था तो लगभग तैंतीस साल की उम्र में तीन सौ तेईस ईसा पूर्व में उसकी मृत्यु हो जाती है रास्ते में लौटते हुए। जब वहाँ कहाँ जा रहा था, अपने ग्रीक जा रहा था, यूनान वापस जा रहा था। वापस क्यों जा रहा था? ये चाहता तो इधर आने की कोशिश में था, पूरे भारत को जीतना चाहता था ना। लेकिन जो ब्यास नदी थी, ब्यास नदी तक नंदों की सेना थी, मतलब नंद का साम्राज्य यहाँ तक था। तो इसके सैनिक जो है सुन रखे थे कि भारत में एक मगध साम्राज्य है जिसके पास विशाल सेना है। तो सैनिक हताश हो गए थे, निराश हो गए थे, लगातार कई सालों से युद्ध करते हुए चल रहे थे। तो इसलिए सेना इसकी पूरी जो है सिकंदर की बात मानने से जो है पीछे हट गई थी। वही सेना थी सिकंदर की जो बहुत भयभीत रहती थी सिकंदर से, क्योंकि सिकंदर ऐसा आदमी था कि वो हमेशा किसी न किसी सेना को टपकाता रहता था, सेना के बड़े अधिकारी को छोटे लोगों के बीच टपका देता था, जिससे उसकी बात को लोग मानते रहते थे। तो इस तरीके से जो है उसकी सेना बात आगे बढ़ने से मना कर दी। कौन सी नदी को पार करने से मना की थी? ब्यास नदी को, ब्यास नदी को। तो यहाँ प्रश्न आता है कि सिकंदर की सेना भारत से कहाँ से वापस हो गई थी? ब्यास नदी से। तो ब्यास नदी को पार नहीं कर पाई थी जो है भारत की विशाल सेना के बारे में जानकारी होते हुए उसके सैनिकों के बीच। तो वापस जाते हुए तीन सौ तेईस ईसा पूर्व में उसकी मौत हो जाती है। ऐसा कहा जाता है कि मलेरिया से मौत हुई थी। मात्र तैंतीस वर्ष की आयु में उसको मच्छर काट लेता है और मलेरिया हो जाता है, तो मलेरिया से उसकी मौत हो जाती है। ऐसा एक कहावत है कि एक बार जो है जब उसके बारे में भविष्यवाणी करने मतलब हुई थी, किसी दार्शनिक के पास गया था यूनान में ही कि बताओ मेरा भविष्य क्या है। तो दार्शनिक डर गया था, जानता था कि ये तो अगर बता देंगे, मतलब पूरी बात जानता था कि ये कब मरेगा, बता दूंगा कि ये अभी मर जाएगा तैंतीस चौंतीस साल की उम्र में, तो फिर जो है यही हमारी गर्दन काट देगा। तो उसने जो है संकेत में बात किया था कि जब आकाश स्वर्ण का हो जाएगा और ज़मीन लोहे की हो जाएगी तब तुम्हारी मौत होगी। तो सिकंदर बड़ा खुश हुआ कि आकाश ना कभी सोने का होगा और ना ज़मीन लोहे की होगी, तो हम तो अमर हैं, बहुत खुश हो गया था। लेकिन जब ये जा रहा था रास्ते में तो जब इसको मलेरिया हो गया तो लगातार चलते चलते थक गया था। तो इसका जो संरक्षक था वो भी साथ चल रहा था, तो बोला कि अब हमसे आगे नहीं चला जा रहा है, मैं बहुत थक गया हूँ। तो वो अपना जो है कवच जो लोहे का था वो बिछा देता है ज़मीन में और हाँ कहता है कि महाराज इस पे लेट जाइए, और वो उसी पे लेट जाता है। और उस समय लालिमा हो रही थी, ऊपर से पूरा खुला आकाश था पूरा उस तरीके से, तो बिल्कुल स्वर्ण जैसा पूरा आसमान हो गया था। तब इसकी समझ में आया बात कि महात्मा ने बहुत सही बात कही थी कि ऐसा दिन आएगा जब आसमान सोने का हो जाएगा और ज़मीन लोहे की हो जाएगी। तब इसको बात समझ में आई कि अब हमारा मौत जो है, हमारी मौत निकट है। तब ये उसी समय मर जाता है। लेकिन मरने से जब उसको संकेत हो जाता है तो मरने से पहले बहुत सारी बातें कहकर जाता है।
दो तीन बातें कहता है कि हमने जो है बहुत बड़ा सपना देखा, पूरे विश्व को जीतने का सपना देखा, लेकिन हम मरेंगे तो कुछ नहीं साथ लेके जा रहे हैं। तो इसने कहा था जब हमको दफनाने ले जाना तो फिर हमारे हाथ जो है कफिन से बाहर निकाल देना, इस तरीके से खुले हाथ रख के जाना जिससे दुनिया देख ले कि सिकंदर जितना कितना मतलब महान व्यक्ति था जिसने पूरे विश्व को जीतना चाहा और बहुत संपत्ति भी थी उसके पास में, फिर भी मरते समय कुछ साथ हम लेकर नहीं जा रहे हैं। तो एक तो ये कहकर गया, और दूसरी बात ये कहकर गया जितने भी हमारे गुरु लोग हैं, दार्शनिक लोग थे, जो जो हमारे मतलब चिकित्सक थे, वैद्य लोग थे, जिन्होंने हमें हमारा जीवन नहीं बचा पाया, तो उनको कंधा लगा के लगाने के लिए कहना कि वो हम हमको कंधा लेकर जाए, अर्थात जीवन कोई बचा नहीं सकता। अगर ऊपर वाला चाह ले कि जीवन जाना है तो कोई भी वैद्य आपको बचा नहीं सकता है। तो इसलिए वैद्य वैद्य के लिए आदेश किया था कि जब हम मर जाए तो हमारे कफन को कंधा कौन दे, वैद्य, राजवैद्य दे। तो इससे ये संकेत मिलता है कि जो है राजवैद्य भी एक ऐसा समय आएगा जब आपकी मृत्यु होनी होगी तो बचा नहीं सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें, और इसके अलावा उसकी उसने कुछ बहुत सारी बातें ऐसी कही थी, उक्तियाँ कही थी। उसने कहा था कि पिता ने जीवन दिया है, पिता ने जीवन दिया है तो उनका मैं आभारी हूँ, पिता ने जीवन दिया है तो उनका मैं आभारी हूँ, ये सिकंदर ने कहा था। और एक शिक्षक, एक शिक्षक जिसने मेरे मेरे को जीने का जीने की कला सिखाई है, शिक्षक जिसने मेरे को जीने की कला सिखाई उसका मैं उससे भी बड़ा आभारी होता हूँ। तो सिकंदर के इतने महान विचार थे, तभी वो इतना बड़ा विजेता बन पाया था कि अपने माता पिता के लिए जो है जन्म देने वाले के लिए आभारी था, और जो शिक्षक था, जो ज्ञान दिया था, जिसने जीने जीवन जीने की कला सिखाई थी, उसके लिए बहुत बड़ा आभार व्यक्त करता था। तो अब शिक्षक कौन था उसका? अरस्तु था। अरस्तु जैसा महान दार्शनिक उसका शिक्षक हुआ करता था, तभी इतना बड़ा सपना लेकर के चल पाया था। इसलिए जो है तभी तो कहा, इसने कहावत कही थी कि लगातार कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। असंभव कोई चीज़ है नहीं इस दुनिया में, अगर चाह लो, कोशिश करते रहो तो जीत तुम्हारी निश्चित होगी। ये सिकंदर के शब्द थे। ठीक है, इसी के साथ हम लोग यहाँ पर जो है इस वाणी को विराम देता हूँ, अपने इस लेक्चर को ख़त्म करता हूँ। शिक्षक अरस्तु था, अरिस्टोटल। कल फिर कल फिर हम लोग मिलेंगे नंद वंश, वो मौर्य वंश को लेकर के।